भाईजान सलमान खान बिग बॉस सीजन 13 क्विट कर रहे है और ये कर भी दिया था ऐसे न्यूस हर जगह पे आ रहे थी हर न्यूस चानल ये दिखा रहा था क्या कुछ हुआ है इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो मैं हूँ मंदार और आप देख रहे है एक कही न कही वो एंग्री भी थे वहाँ पर बिग बॉस के मेकर्स पर तो वहाँ पे जो भाईजान ने इस पर चुप़ी तोड़ी थी बीच में और उन्हें ने ये कहा था कि मेरी जो इस शो से नाल जुड़ी है तो ये मैं कही न कही तोड़ना नहीं चाहता मेरे अंदर का ए जैसे कि उन्होंने कहा कि कंटेश्टन घर में जाते है तो उनसे बहुत सारी चीज़े सीखने मिलती है अब घर में जो आपको कंटेश्टन दिखते है वो वैसे होते नहीं है अगर बाहर आप इनसे मिले तो आपको घर वाला कंटेश्टन और बाहर का कंटेश्टन अलग द दिखेगा अब घर में जो होता है वो एक्टिंग नहीं करते वो घर में जाकर उस माहूल में रहकर वो भी वैसे ही बन जाते है तो इससे भी बड़ी हमें सीख मिलती है कि घर का जो एट्मोस्पेर है कैसे रखना चाहिए तो ये सारी चीजे वहाँ पर उन्होंने कही और इन्होंने कहा कि इस बिग बॉस के दस सीजन करने के बाद मुझे लाइफ में बहुत सारे लेसंस मिले बहुत कुछ सीखने मिला और ये जो शो है ये में कुईट नहीं करने वाला और इसे अब भाईजान ने हाली की एक न्यूस आ रही है तो इस न्यूस के तहट उन्होंने ये जो सीजन है वो एक्स्टेंडेट का सीजन भी वहाँ पर साइन कर लिया है यानि फरवरी तक हमें भाईजान इस शो में दिखेंगे तो पहले जो था वो 15 वीक तक करने वाले थे क्योंकि उनके शूटिंग भी थी रादे की शूटिंग थी बहुत सारे बीजी शेडूल था उनका लेकिन इन सारी चीजों से समय निकल कर उन्होंने बिग बॉस को समय देने के लिए उन्हें वहाँ पर साइन कर दिया है और भाईजान अब दिखेंगे एंड तक इस सीजन के एंड तक और कही न कहीं मुझे ऐसा लगता है कि परदे के पीछे बिग बॉस के मेकर्स इनको मनाने के लिए कही न कहीं बहुत अच्छे से इनको मना लिया है और बहुत सारी चीजें अब होगी Big Boss के सीजन 13 में और हो सकता है कि ये जो सीजन है सीजन 13 ये अब तक का सबसे हिट सीजन हो जाए देखते है क्या होता है बहुत कुछ होने वाला है इस सीजन में सिद्धार शुक्ला वापस घर में आएंगे, बहुत सारी चीज़े होगी और देव लीना सिद्धार के बीच में एक वीडियो बनाऊंगा कि क्यों देव लीना घर में आ नहीं सकती मैं आपको आने वाले वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ जल से जल आक्ट राइडर्स को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए आक्ट राइडर्स धन्यवाद